गाइस मैं कुछ और शुरू करता हूँ, तुम लोग बोलते हैं यार अमान भाई FAN SERIES लेकर आओ, FAN SERIES लेकर आओ। तो गाइस मुझे अब तुम लोगों की बात तो माननी पड़ेगी। तो आज हम लोग दोबारा से आ चुके हैं FAN SERIES के अंदर। और जब मैंने अमान टी स्टीम पे सर्च किया था तो मुझे काफी ज्यादा यूनिट्स देखने को मिले। भाई मुझे तो पता भी नहीं था कि तुम लोगों ने इतने ज्यादा यूनिट्स अपलोड कर दिए हैं। तो गाइस आज ना जोकर पोकर यूनिट्स के डिस्क्रिप्शन में उसने लिखा था कि भाई शाउट आउट देना, तो भाई shout out to joker poker. अरे और अमान भाई ये क्या चक्कर है? एनीवे गाइस हमारे उस जोकर पोकर ने पिंचन को एक गिफ्ट भी दिया है जो कि मैंने नोट किया था। तो पिंचन तुझे उसने ये गिफ्ट दिया है। अरे यार अमान भाई ये तो पूरा का पूरा मेरे जैसा यूनिट है। हाँ पिंचन उसने तुझे ये गिफ्ट दिया। अब I am not sure कि भाई ये कितना स्ट्रॉन्ग है, लेकिन भाई पिंचन तेरे सारे के सारे गिफ्ट्स और जोकर पोकर के सारे के सारे यूनिट्स और उसके अलावा गाइस तुम लोगों के भी सारे के सारे यूनिट्स हम लोग टेस्ट करने वाले हैं। काफी ज्यादा यूनिट्स मैं अभी आज वीडियो में नहीं उठा सका, लेकिन डोंट वरी गाइस तुम्हारे अमान भाई ने सारे के सारे यूनिट स्टीम पे देख लिए और वो वन बाय वन सारे के सारे यूनिट्स लेकर आएगा। तो तुम लोग ये मत समझो कि तुम्हारा यूनिट मैं उठाऊंगा नहीं। अगर तो गाइस मैं कोई यूनिट मिस कर रहा हूं तो मुझे कमेंट पे उसका नाम जरूर बता देना। लेकिन अगर तुम लोगों ने यूनिट के शुरू में अमान टी और साथ में यूनिट का नाम लिखा है तो फिर वो मेरे से मिस नहीं होगा। ओके गाइस यहाँ पर सबसे पहले आर्मी किलर एक यूनिट है, इसको हम लोगों को एलिमिनेट करना पड़ेगा। अरे यार अमान भाई इसका नाम है आर्मी किलर का किलर। हाँ भाई आर्मी किलर का किलर, ओके आर्मी किलर का किलर इसका नाम है। तो हम लोग इसको आर्मी किलर के साथ ही लड़वाने वाले हैं क्योंकि गाइस ये आर्मी किलर का किलर है। लेकिन SHINCHAN मुझे लग रहा है कि तेरा आर्मी किलर नहीं बच सकेगा क्योंकि यहाँ पर कितने ज्यादा प्लाज्मा कैनन लगे हुए हैं। अरे वहां पर जल्दी करो क्योंकि हम लोगों ने बहुत ज्यादा यूनिट टेस्ट करने, हमारे भाई लोगों ने बहुत यूनिट अपलोड कर रखे हैं यार। I know job काफी ज्यादा यूनिट्स हैं, हम लोगों को वो सारे के सारे यूनिट्स को टेस्ट करना है। लेकिन एक मिनट, आर्मी किलर का किलर ये वाला यूनिट, एक मिनट गाइस मैं तुम लोगों को कुछ और यूनिट दिखाता हूँ। अमांटी आर्मी किलर का किलर एक और यूनिट भी है भाई। ओके ये भी भाई चैलेंज कर रहा है आर्मी किलर को। अरे यार अमान मेरे आर्मी किलर को कोई भी एलिमिनेट नहीं कर सकता, फिक्र मत करो यार अमान, मेरा आर्मी किलर इनको पक्का एलिमिनेट करेगा। SHINCHAN ये चैलेंज ना तेरी तरफ है। Okay flash hydra, wait a minute guys हम लोग FLASH HYDRA को देखते हैं। ओ my God guys वैसे ये दिखने में तो बहुत ज्यादा अच्छा है। अगर ये मेरा यूनिट होता ना मैं इसको और स्ट्रॉन्ग बना देता, लेकिन क्योंकि ये हमारे भाई का यूनिट है तो भाई इसको हम लोग विदाउट क्रेडिट्स अपना यूनिट नहीं बोलने वाले। आ रही है देखो यार अमान भाई ये वाला यूनिट को THOR HYDRA पक्का एलिमिनेट करेगा। ओके FLASH HYDRA को THOR HYDRA के साथ लड़वाएंगे और उसके बाद गॉड ऑफ डिस्ट्रॉयर, इसको तो हम लोगों ने टेस्ट कर लिया था ना। और ये बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग था यार अमान, मेरे ख्याल से हम लोग इसको मार नहीं सके थे यार। पता नहीं जॉब हम लोगों ने FAN SERIES इतने दिनों के बाद लगाया, याद ही नहीं पड़ा कुछ। ओके यहाँ पर गॉड ऑफ डायनोस वर्जन 2 हमारे भाई ने अपलोड किया है, इसको देखते हैं। God of dinos version 2, okay version 2 में डिफरेंस क्या है ये पता करना है। अरे देखो यार अमान मुझे लग रहा है कि हम लोग इसको एलिमिनेट कर देंगे। SHINCHAN we never know भाई कि ये लोग कितने स्ट्रॉन्ग होंगे, लेकिन डिजाइन तो अच्छा है। रेड कलर का फ्लेम, फिर ब्लू, फिर ग्रीन और उसके बाद यहाँ पर येलो फ्लेम। लेकिन पता नहीं मुझे क्यों लग रहा है कि इसको मैं बहुत ज्यादा आराम से मार लूंगा। एनीवे हम लोग इसको माइनस करते हैं और यूनिट देखते हैं। गॉड ऑफ डायनोस, ये कौन सा यूनिट है गॉड ऑफ डायनोस? अरे इसको तो यार अमान पे हम लोगों ने एलिमिनेट कर दिया था। ओ यस, हाँ इसको हम लोगों ने एलिमिनेट कर दिया था। उसके बाद यहाँ पर ग्रीन हाइड्रा एक है, लेट्स गो। अबे बाप रे बाप, क्या कर रहे हो तुम लोग, इतना बड़ा स्ट्रक्चर। और इस स्ट्रक्चर के साथ अभी हम लोग अपना यूनिट कहाँ पे प्लेस करेंगे? यहाँ पर। अरे अमान भाई यहाँ पर कैसे हाइड्रा को प्लेस कर सकते हैं यार अमान भाई, ये तो स्ट्रक्चर्स का क्लैश हो जाएगा। हाँ भाई चौप, मुझे भी लग रहा है कि ये स्ट्रक्चर्स का क्लैश होगा। ग्रीन हाइड्रा भी बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है, लेकिन ये मेका हाइड्रा से इंस्पायर हुआ हुआ है क्योंकि इसका जो स्ट्रक्चर है मेका हाइड्रा के साथ मैच कर रहा है। ओके, मेका हाइड्रा से ही इंस्पायर हुआ हुआ है। ये भी हमारे फैन बेस सारे के सारे यूनिट थे गाइस, ठीक है। हम लोगों ने इसमें से किसी को भी नहीं बनाया, तो तुम लोग ये मत समझना कि भाई अमान भाई आपने बनाया, नहीं मैंने नहीं बनाया भाई, ये हमारे भाइयों के यूनिट्स हैं। ओके, ये कौन है? Killer hydra. I am not sure कि ये कितना स्ट्रॉन्ग होगा। और साथ में कुछ खतरनाक यूनिट्स भी हैं। अब इसको मैं जब भी प्लेस करता हूँ ना ये टूट जाता है, तुम लोग देख लेना गाइस। अभी टूटेगा नहीं, आई होप के नहीं टूटता प्लीज। ओके थैंक गॉड ये नहीं टूटा। अरे ये क्या चक्कर है यार अमान भाई, इसको मारना तो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होगा। भाई साहब ये क्या है और ये बना किस पे हुआ है? ओके इस रोबोट पे बना हुआ है, बॉस पे। बॉस की टांगों के सामने इतना खतरनाक स्ट्रक्चर, बॉस चल भी पाएगा? एनीवे इसको भी टेस्ट करना। भाई मुझे लग रहा है कि यार तुम लोग मेरे THOR HYDRA को मार के ही दम लोगे, क्योंकि ये वाले यूनिट्स तो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। ओ भाई मैं तुम लोग की बात बताऊं, टू बी ऑनेस्ट ये जिसका भी यूनिट है, मैं इस यूनिट का फैन हूँ गाइस। मुझे मानना पड़ेगा, मैंने इसको एक दो दफा टेस्ट किया था, मैं इस यूनिट का, इस स्ट्रक्चर का फैन हूँ। अब तुम लोग बोलोगे यार अमान भाई आप एक सब्सक्राइबर को ऐसे क्यों बोल रहे हो, सबके फैन हो। भाई वैसे तो मैं तुम सारे के सारे यूनिट्स को पसंद कर रहा हूँ, लेकिन कोई तो ऐसा होगा ना जिसको अप्रिशिएट करना पड़ेगा। वो ये वाला यूनिट है, इसका तो गाइस मैं वाकई में फैन हूँ। लेकिन ये कितना स्ट्रॉन्ग है ये जब पता चलेगा उसके बाद मैं ज्यादा तुम लोगों को बता पाऊंगा। ओके यहाँ पर ये एक एलिफेंट भी है और अमान भाई ये तो बहुत ज्यादा यूनिट्स है। और SHINCHAN तुझे पता है काफी ज्यादा यूनिट तो हम लोगों ने उठाए भी नहीं अभी, मतलब उनको अभी टेस्ट करना बाकी है। एक मिनट, ये तो टूट जाएगा मेरे ख्याल से। ओके नहीं टूटा। हाइड्रा ये क्या करा, मैंने इसको प्लेस किया और ये हाइड्रा हवा में आ गया और हवा में उड़ते उड़ते नीचे तो नहीं गिर जाएगा? एक मिनट, नहीं टूट गया। I knew it guys, ये टूट जाएगा, लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग इसको दोबारा से प्लेस करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर ये यूनिट है, ये तो एक गाड़ी है, इसको एलिमिनेट करना डिफिकल्ट नहीं होने वाला, लेकिन वी नेवर नो कि ये कितना स्ट्रॉन्ग है। और एक THOR HYDRA मैंने देखा था गाइस, जिसका नाम है AMAAN-T THOR HYDRA, हमारे भाई ने बनाया है। देखें तो सही कि तो, ओ, भाई साहब ये क्या बना दिया। अरे ये तो यार अमान पे कुछ ज्यादा ही स्ट्रॉन्ग है। इसका स्ट्रक्चर देखो कितना बड़ा है अमान पे, तीन तीन स्ट्रक्चर्स। ओ भाई एक दो तीन स्ट्रक्चर्स, एक लाख बाईस हजार का। उसके बाद इतना बड़ा स्ट्रक्चर यहाँ पर है। ओ माय गॉड भाई, उसके बाद यहाँ पर भी स्ट्रक्चर है। अरे भाई तुम लोग ये क्या कर रहे हो? उसके बाद यहाँ पर भी स्ट्रक्चर है। अरे नहीं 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 नहीं, ये तो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। जेट इंजन भी बहुत लगाए हुए हैं। वो हाइड्रा गाइस, ये वाला यूनिट ना तुम लोग मुझे दे दो प्लीज। अरे यार अमान पे पहले इसको टेस्ट तो करें, तब हम लोगों को पता चलेगा कि ये कितना स्ट्रॉन्ग है। अरे भाई अगर ये यूनिट मुझे मिल जाएगा मजा आ जाएगा। ये यूनिट बहुत स्ट्रॉन्ग लग रहा है मुझे यार, इसका स्ट्रक्चर देख कितना ज्यादा बड़ा है, लेकिन पता नहीं उड़ भी पाएगा कि नहीं उड़ पाएगा, इसकी बैलेंसिंग कैसी है, सब कुछ टेस्ट करना पड़ेगा। तुम लोगों ने गाइस जो यूनिट्स बनाए ना बहुत ज्यादा ओपी है, लेकिन अब हम लोग इन सबको टेस्ट करने वाले हैं। मैंने तुम लोगों को यूनिट दिखा दे जो कि मैंने अभी अभी पिक किए हैं। सबसे पहले आर्मी किलर का किलर। ओके आर्मी किलर का killer made by joker poker. देखते हैं कि ये कितना स्ट्रॉन्ग है। ओके वेट अ मिनट, इसको माने भाई इसको हम लोग प्लेस करते हैं, इसका मुंह यहाँ पर हो जाता है। इसने आर्मी किलर को चैलेंज किया है तो मुझे यहाँ पर आर्मी किलर को ही प्लेस करना पड़ेगा। अरे यार अमान भाई करो करो, मेरे यूनिट को प्लेस करो। SHINCHAN तेरे आर्मी किलर को धक्का बहुत बुरे तरीके से लगेगा। तो ये तो भाई पीछे की तरफ जाने वाला, मैं इसको यहाँ पर प्लेस करता हूँ, एक बार को यहाँ पर प्लेस करता हूँ। टेक्निकली मैं स्ट्रक्चर के आगे कहीं पर भी प्लेस कर सकता हूँ। अरे अमान भाई आप यहाँ पर क्यों प्लेस कर रहे हो? देखो यार अमान भाई आप ना मेरी एक बात सुनो यार। हाँ जाओ, आप क्या हो गया? अरे देखो अमान भाई रुको रुको रुको, मैं आपको एक चीज बता दूं, उसके बाद आपको पता चलेगा कि आपको वहां पर प्लेस नहीं करना। अब देखो अमान भाई आप इस आर्मी किलर के किलर को यहाँ पर स्ट्रेट प्लेस कर रहे हो, अब उसका मुंह अगर उस तरफ हो रहा है इसका मतलब ये तो नहीं कि आप उधर प्लेस करोगे। ये तो उसके पैर कहाँ पर यार? ओके इसका पैर तो फिर यहाँ पर फ्रंट पर है, तो तू क्या कह रहा है यहाँ पर फ्रंट पे प्लेस करूं? अरे टेक्निकली तो यार हमारे पर फ्रंट पे प्लेस करना चाहिए, क्योंकि यार हमारे अगर उसका मुंह वहां पर हो रहा है इसमें मेरी गलती थोड़ी है यार। हमारे मेरे आर्मी किलर को यहाँ पर प्लेस करो। ओके अगर इसका स्ट्रक्चर सीधा होता तो यहाँ पर होता तो मैं आर्मी, ठीक है भाई हम लोग यहाँ पर भी प्लेस कर लेंगे और वहां पर भी प्लेस कर लेंगे। Okay let's go. Army killer को मैंने यहाँ पर प्लेस कर दिया। टेक्निकली गाइस ये वाला यूनिट वहां पर खुद ब खुद मूव कर रहा है, तो इसलिए हम लोगों को तो भाई फ्रंट पे ही रखना पड़ेगा। और देखो गाइस एक प्रॉब्लम है, तुम्हारा जो यूनिट है ना भाई 75,000 का है, विच इज टू मच, और ये इतना ज्यादा स्ट्रक्चर है ना जिसकी वजह से गेम बहुत लैग करेगा। तो हम लोग बैटल को जो शुरू कर लेते हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कि जोकर पोकर तुम में अगर अपना यूनिट बनाना है तो कोशिश करो कि वेपन्स थोड़े से कम लगाओ। मैं आर्मी किलर को यहाँ पर प्लेस कर देता हूँ और उसके बाद तुम लोग देखना गेम कितना ज्यादा लैग कर रहा है। बल्कि रुको एक मिनट, अभी के लिए ना हम लोग आर्मी किलर को वहीं पर प्लेस करते हैं। ये देखो भाई इसका मुंह दोबारा से यहाँ पर हो गया और मैंने यहाँ पर आर्मी किलर को प्लेस कर रखा है। बैटल को शुरू करते हैं। अब तुम लोग नोट करना गाइस, गेम बहुत ज्यादा लैग करेगा। मैं हेल्थ बार को भी ऑन कर लेता हूँ, तुम लोगों को यहीं से दिख जाएगा। मैं कैमरा को ज्यादा मूव करने नहीं वाला। ओके दोनों एक दूसरे के आमने सामने हो तो रहे, लेकिन भाई पोकर जोकर का जो आर्मी किलर का किलर यूनिट है उसका जो स्ट्रक्चर है वो यूज में नहीं हो रहा। अरे ये देखो यार आराम इसको तो मैंने बहुत ज्यादा आराम से मार दिया। ओके कहीं हमारे भाई लोग नाराज ना हो जाएं कि आपने अपने आर्मी किलर को यहाँ पर क्यों प्लेस किया। टेक्निकली तो मुझे यहीं पर प्लेस करना चाहिए था गाइस। देखो जस्टिस तो यही है कि यहाँ पर प्लेस करे अगर उसका यूनिट मूव कर रहा है, लेकिन हम लोग यहाँ पर भी प्लेस कर लेते हैं। अरे लेकिन यार अमान भाई यहाँ पर तो यार बहुत ज्यादा मैस है। हाँ वैसे मैस तो बहुत ज्यादा गेम बहुत लैग करेगा। अगर तो आर्मी किलर को धक्का लगता है और गेम लैग कर रहा है तो मुझे इस बैटल को यहीं पर एंड करना पड़ेगा। I am sorry guys, लेकिन बैटल को शुरू करता हूं तुम लोगों के लिए। ओके हम लोगों ने यहाँ पर बैटल को शुरू कर दिया। अरे भाई साहब ये देखो, अरे यार अमान भाई आर्मी किलर को यार चैलेंज करना उसकी सबसे बड़ी गलती थी यार। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये क्या हुआ? मुझे लगा था कि बैटल ज्यादा लंबा जाएगा, लेकिन ये तो बहुत ज्यादा छोटा था। तुम लोग मुझे कहीं ये ब्लेम ना कर दो कि आपने कुछ माइनस किया, इसलिए मैं तुम लोगों को दिखा रहता हूँ। टीम 2 का बजट 75,850, तो मैंने एक चीज भी माइनस नहीं किया। अगर मैं एक चीज भी माइनस करूंगा तो यहाँ पे बजट चेंज होगा। मैंने बजट चेंज नहीं किया, 75,850। और यहाँ पर आर्मी किलर SHINCHAN का बैटल को दोबारा शुरू करता हूँ। 1 2 3 and go. Okay let's go let's go. Army killer और इन दोनों, अरे भाई आर्मी किलर तो इसको ऐसे मारा जैसे कुछ भी ना हो। तुम लोगों को थोड़ी और मेहनत करनी पड़ेगी आर्मी किलर को मारने के लिए। अरे मेरा आर्मी किलर यार अमान में बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। हाँ भाई SHINCHAN मानना पड़ेगा। ओके अगला यूनिट गाइस देखते हैं कि किसको चैलेंज कर रहा है। ये भी आर्मी किलर का किलर ही है, तो हम लोग इसको भी टेस्ट कर लेते हैं। अच्छा ये वाला अभी मूव नहीं कर रहा, मेरे ख्याल से ये वर्जन वन है और वो पीछे वाला वर्जन टू था। आर्मी किलर का किलर इसका नाम है, और अगर ये आर्मी किलर का किलर है तो इसको आर्मी किलर के साथ ही लड़वाना पड़ेगा। बैटल को दोबारा से शुरू करता हूँ। लेट्स सी इस दफा कौन किसको मारता है। अरे भाई अरे एक मिनट, मुझे लगा था कि आर्मी किलर एलिमिनेट हो जाएगा क्योंकि इसका स्ट्रक्चर चालू हो गया था, लेकिन आर्मी किलर ने तो भाई ब्रेड के ऊपर मक्खन की तरह लगा दिया इसको। अरे आर्मी किलर मजाक नहीं है यार, हमारे आर्मी किलर बहुत ज्यादा पावरफुल है यार, मानना पड़ेगा। CHOP यार SHINCHAN का ये आर्मी किलर वाकई में बहुत पावरफुल है। ओके FLASH HYDRA हमारा दूसरा यूनिट है FLASH HYDRA. ये FLASH HYDRA किसको चैलेंज कर रहा है? FLASH HYDRA है तो फिर I believe कि ये THOR HYDRA को चैलेंज कर रहा होगा। अरे लेकिन यार हमारे सबसे पहले THOR HYDRA को प्लेस मत करो, यहाँ पर अल्जारो को प्लेस करो। SHINCHAN मुझे लग रहा है अल्जारो तो पिट जाएगा इसके सामने, लेकिन चलो देख लेते हैं। ये तो इतना बड़ा स्ट्रक्चर है, उधर तक पहुंचने में इसको इतना टाइम लग जाएगा। अल्जारो पिट गया गाइस। <laughs> भाई अल्जारो I am sorry यार, हर दफा तुझे हम लोग पेल देते हैं, लेकिन यहाँ पर अल्जारो एलिमिनेट हो चुका है। ओके अल्जारो एलिमिनेट हो गया, इसका मतलब ये है कि यूनिट तो बहुत स्ट्रॉन्ग है। अरे भाई अल्जारो का मुंह पूरा का पूरा टेढ़ा कर दिया तुम लोगों ने, माइनस करो। ओके अब एक भाई मैं अपने THOR HYDRA को यहाँ पर प्लेस करूंगा तो वो तो प्रॉब्लम हो जाएगी। मुझे यहाँ पर आर्मी किलर को प्लेस करना चाहिए। लेट्स सी। अरे लेकिन यार हमारे ये स्ट्रक्चर तो कुछ ज्यादा ही बड़ा है, हम लोगों को स्ट्रक्चर को माइनस करना पड़ेगा। मैं माइनस नहीं कहता था SHINCHAN, हम लोगों को स्ट्रक्चर को माइनस करना पड़ेगा ऐसे बोल रहे हैं जैसे हमारे यूनिट हो। Okay let's see guys, army killer भी मेरे यस गाइस आर्मी किलर भी यहाँ पे एलिमिनेट हो गया। इसका मतलब ये है कि ये FLASH HYDRA टक्कर दे रहा है THOR HYDRA को, लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम है गाइस, वो मैं तुम लोगों को बता देता हूँ। देखो FLASH HYDRA ये स्ट्रक्चर कुछ ज्यादा ही बड़ा है। टेक्निकली देखो मैं भी स्ट्रक्चर बहुत बड़ा बना सकता हूँ, लेकिन गाइस तुम लोगों को दूसरे ओपोनेंट की भी रिस्पेक्ट करनी होगी। अब रिस्पेक्ट से मेरा मतलब ये है तुम लोगों को दूसरे ओपोनेंट को भी जगह देनी होगी। अगर तुम लोग यहाँ से देखो, मैंने इसको बिल्कुल एंड पे प्लेस किया है तो इसका स्ट्रक्चर मैक्सिमम हाफ लाइन तक आना चाहिए था, लेकिन ये हाफ से आगे जा रहा है। तो कोशिश करो कि स्ट्रक्चर इतना भी दूर मत बनाओ। टेक्निकली तो मैं अपने THOR HYDRA का स्ट्रक्चर मैप के दूसरी तरफ बना सकता हूँ, लेकिन मैंने नहीं बनाया। क्यों? क्योंकि गाइस हम लोगों ने उस स्ट्रक्चर को टेस्ट भी करना है और ओपोनेंट के साथ बैटल भी करना है, तो इसलिए स्ट्रक्चर को इतना ज्यादा गैप मत दो। चलो अभी हम लोग यहाँ पर अपने THOR HYDRA को प्लेस करते हैं। वेट अ मिनट, ये देखो गाइस हम लोगों ने यहाँ पर THOR HYDRA को प्लेस कर दिया और हमारे THOR HYDRA का स्ट्रक्चर का गैप देखो कितना छोटा है और तुम्हारा स्ट्रक्चर का गैप कितना ज्यादा बड़ा है। इसलिए ऑलवेज रिस्पेक्ट द ओपोनेंट। अब मैंने बैटल को शुरू किया गाइस, THOR HYDRA और FLASH HYDRA एक दूसरे के ऊपर अटैक ही नहीं कर रहे, क्योंकि वो लोग इतना ज्यादा दूर है इन स्ट्रक्चर्स की वजह से कि भाई वो एक दूसरे पे अटैक कर ही नहीं पा रहे। अरे ये बात है THOR HYDRA FLASH HYDRA एक दूसरे के ऑपोजिट जा रहे हैं। वही तो मैं तुझे कह रहा हूँ SHINCHAN, ये बहुत बड़ा गैप है गाइस, इसलिए गैप को थोड़ा कम करना पड़ेगा, नहीं तो फिर बैटल ही नहीं होगी। हम लोग इन दोनों की बैटल्स यूं करवा सकते हैं। देखो THOR HYDRA को मैंने प्लेस किया स्ट्रक्चर के बिल्कुल आगे और मेरा स्ट्रक्चर ये रहा, लेकिन भाई मेरे THOR HYDRA को बहुत ज्यादा डिसएडवांटेज होगा इस तरीके से। और वहाँ पे लेकिन बैटल करवाने के लिए यार आप तरह प्लेस करना पड़ेगा। अगर आपने इस तरह प्लेस नहीं किया तो यार वहाँ पे ये दोनों कभी एक दूसरे के साथ फाइट नहीं करेंगे यार। अच्छा गाइस तो हम लोग एक और बैटल करते हैं, लेकिन इस तरीके से हम लोग बैटल करेंगे। देखो, अगर तुम लोग देखो गाइस तो तुम लोगों को पता चल जाएगा कि मेरा THOR HYDRA डिसएडवांटेज पे है। मतलब कि मेरा THOR HYDRA बिल्कुल इस स्ट्रक्चर के सामने खड़ा हुआ है, जबकि ये वाला जो FLASH HYDRA है ये मेरे स्ट्रक्चर से काफी ज्यादा दूर है। तो टेक्निकली तो मैंने THOR HYDRA को मानना चाहिए, लेकिन मैं थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज कर लेता हूँ और हम लोग बैटल को शुरू करते हैं। One two three and go. Okay let's see Thor Hydra strong है या flash hydra. Guys flash hydra यहाँ पे एलिमिनेट हो चुका है, इसका मतलब ये है कि flash hydra Thor hydra strong नहीं है। अरे यार हमारे THOR HYDRA अनडिफीटेड है, मजाक नहीं चल रहा यार हमारे ये बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। ओके सो गाइस बाकी के यूनिट हम लोग टेस्ट करेंगे बाद में। आज के लिए सिर्फ इतना ही। तुम लोग चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन ऑल पे लगाना। मिलता है तुम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।